So what is up guys, welcome back to the channel and the world of unpredictability that is pubg mobile esports। And आज की वीडियो पे बात करने वाले हैं PMGC points, race to PMGC and PMPL finals के बारे में। साउथ एशिया रीजन में स्टार्ट हो चुके हैं। Then हम बात करेंगे यहाँ पे FaZe Clan South East Asia में जो डोमिनेशन है थाईलैंड रीजन का। ओवरऑल बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो है, तो वीडियो को गाइज एंड तक जरूर देखना। तो करते वीडियो को स्टार्ट। एंड सबसे पहले गाइज बात करेंगे यहाँ पे जो कल के दिन पे हैट्रिक चिकन डिनर्स देखने को मिले थे टीम IHC old Zeus बोल लो, सारे लोग बोल रहे थे OG Vibes देखने को उनको मिल रही है IHC की तरफ से। सो गाइस सबसे पहले बात करेंगे उनके खेलने का पैटर्न जो कल के दिन पे पूरा था। सो गाइस सबसे पहली बात है एजिस को बहुत अच्छी तरीके से खेल रहे हैं, हार्ड जोन्स में एज पे खेल रहे हैं। एंड उनकी दो स्टैट मैंने देखे, एज पे खेलना या जो सर्कल होता है फर्स्ट एंड सेकंड सर्कल का twenty thirty percent of the zone, and जो उनकी मेजर एंट्रीज होती है वो उनकी थर्ड सर्कल्स में जाती है according to the zone. And ऐसा पोजीशन को होल्ड करना, लाइक अगर आपको याद हो हमने लाइव पे भी बात किया था जो वर्चस प्रो अपने कंपाउंड सिलेक्शंस करती थी कि अगर हार्ड शिफ्ट आया राइट साइड जाना है लेफ्ट साइड जाना है तो ईजी एंट्रीज डाल सके। तो IHC के बंदों का ये काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लगा। And you can't believe guys, आप स्टैट उठा के देख लेना, ये जो चीजें अभी IHC बहुत अच्छी तरीके से कर रही है, उनका डिफेंस काफी ज्यादा स्ट्रांग हो गया है। इन्हीं सभी चीजों पे वो लैक कर रही थी, ये चीजें वो ट्राई कर रही थी। आपका पिछला सीजन अगर आपको याद हो जहां पे उनका मेजर डाउनफॉल आया था, तो काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट टीम IHC बोल लो या टीम Zeus esports के अंदर है, न्यू एडिशंस हुए एंड काफी ज्यादा उनको बेनिफिट दे रहा है। लेकिन गाइस एक चीज यहाँ पे नोटिस करना, सिंपल सी बात है कि जो भी आपकी टीम रहती है ना, आपका एक लक फैक्टर भी रहता है। Luck factor in the sense कि आपको ना जोन मिलेगा एंड आप कैसे कैसे उसको कैपिटलाइज करते हो, यूज करते हो। देखो हर एक टीम को कोई ना कोई एक जोन मिलता है, लेकिन आप कैसे उसमें पॉइंट लेके जाते हो वो बात है। एंड IHC ने वो काफी अच्छी तरीके से करा, तभी उनके हैट्रिक चिकन डिनर्स आए। एंड इसके बाद बात करेगा इस एक टीम को अप्रिशिएशन मिलना चाहिए, वो है टीम हाई वोल्टेज। इवन आप उनके चिकन डिनर्स नहीं है, but guys most consistent team of the day one. And guys अभी भी दो दिन बचे हुए, कोई भी टीम कम बैक कर सकती है, लेकिन हाई वोल्टेज का परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा ओपी देखने को मिला। Assassin back to the like top finishes, अब देखोगे टॉप फाइव के अंदर वो भी। एंड गाइज अब यहाँ पर बात करते हैं आपकी फेज क्लैन की जो साउथ ईस्ट एशिया पे गाइज आपके स्क्रीन के सामने स्टैट आ रहे होंगे। इस टीम को रोकना ना गाइज अनस्टॉपेबल है। चिकन डिनर्स तो लेके जा रही है, लेकिन उसके अलावा भी जो मैचेस हो रहे हैं उसमें पॉइंट्स लेके जा रही है। सो एंड गाइज अगर आप देखोगे ना सिंगल हैंडेडली एक परसेंटेज ग्राफ निकालोगे तो seventy percent of the chicken dinners जो डोमिनेशन है वो थाईलैंड रीजन की टीम का देखने को मिल रहा है इन the whole lobby, जहां पे अदर रीजन भी है। सो गाइज इस बार का PMGC देखने पे ना बहुत ज्यादा ना फन आने वाला है। अब बात करते हैं guys PMPL finals and PMGC points के बारे में from South Asia. So guys अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे तो आपको टॉप पे दिखने वाली है टीम IHC esports. And guys एक चीज मैंने भी कल देखा कि बोनस पॉइंट्स भी यहाँ पे एड ऑन हो रहे हैं एंड सेकंड पे हाई वोल्टेज है। लेकिन गाइज एक चीज यहाँ पर नोटिस करना जो नोटिस करने वाली है कि हाई वोल्टेज के चिकन डिनर्स नहीं है एंड फिर भी अगर आप देखते हो सबसे ज्यादा पॉइंट इन अ डे इन्होंने निकाले। Then D warriors आपको पता है काफी अच्छा खेल रही है, कंसिस्टेंट है, गन पावर एंड कॉन्फिडेंस इनका काफी ज्यादा जॉड है। Then godlike stalwart का अगर आप देखोगे बहुत बड़ा डाउनफॉल है। डाडा गाइस का अगर आप देखते हो ओवरऑल लाइक जो परफॉर्मेंस नीडेड है ना, अगर आपको लाइक pmgc points के थ्रू जाना है, अब तो काफी वो गैप हो चुका है, कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो स्टॉलवर्ड एंड आईएचसी जा सकती है साउथ एशिया रीजन से, क्योंकि गैप बहुत ज्यादा हो चुका है ऑनेस्टली सेइंग। एंड इसके बाद अगर बात करें डीआरएस गेमिंग, टी टू के, एलिमेंट्रिक्स, एंड अगर आप देखते हो मैक्सिमम ऑफ the जो टीम्स है उनकी परफॉर्मेंस जो है डे वन में काफी ज्यादा। अगर आप बात करते हो कंसिस्टेंसी की तो हाई वोल्टेज ही सबसे ज्यादा कंसिस्टेंट टीम थी। अगर आप ओवरऑल देखते हो आईएचसी के बैक टू बैक तीन चिकन डिनर्स आए, इसकी वजह से उनके पॉइंट है, तीन मैच उनके बाकी भी अच्छे नहीं गए। Then अगर आप देखते हो D Warriors stable kind of thing है। एंड उसके बाद टी टू के, टी टू के की अगर आप देखते हो पांच मैचेस में इतने पॉइंट नहीं थे, लास्ट मैच में वो तीस पॉइंट लेके गई है। सो गाइस यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हो कि उससे पहले भी उनके पांच मैचेस में बीस प्लस पॉइंट थे। सो एंड गाइस अब बात करें जो बॉटम ऑफ the chart है, टॉप टेन टीम्स में आपको यहाँ पे आना है जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रॉ एंड स्काईलाइट गेमिंग आपकी दिख रही होगी नाइन्थ टेंथ रैंक पे, लेकिन गाइस कंपटीशन देख लेना seventy nine, seventy five, seventy two, seventy one, sixty eight, even sixty eight तक ना बहुत ज्यादा टफ कंपटीशन गाइस यहाँ पे रहेगा। एंड गाइस आपको क्या लग रहा है कौन सी होगी यहाँ पे top team ten team after day two खत्म होने के बाद। एंड हम कर रहे हैं guys watch party, if you want to see watch party so आ सकते हो हमारे चैनल पे, सब्सक्राइब कर लो चैनल को एंड नोटिफिकेशन बेल को दबा लो। आज की वीडियो के लिए इतना ही, till then respect every respect every team, respect every player, तब तक मजे मारो यार।